नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। दिल्ली में हुए शराब घोटाले में एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आ गया है। ट्विस्ट इस तरह से आया कि कल हैदराबाद से केसीआर की बेटी K Kavitha को ईडी ने गिरफ्तार कर लिया और गिरफ्तारी करने के बाद आज Rouse Avenue Court में उन्हें पेश किया गया। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज इस अरेस्ट का विरोध कर रही है, लेकिन आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल ने चुप्पी साध ली है। आज अरविंद केजरीवाल को ईडी समन्स के निरादर करने के आरोप में कोर्ट में पेश किया गया। वैसे तो कैमरा देखते ही ये बयान देने से हिचकते नहीं, लेकिन आज चुपचाप बिना कोई बयान दिए हुए वो कोर्ट के अंदर जाते हैं। फैसला सुनने के बाद कोर्ट के पिछले दरवाजे से मुंह चुराकर वो रफू चक्कर हो जाते हैं। क्या है मसला? आम आदमी पार्टी क्यों K Kavitha के ऊपर चुप्पी साध रखी है? मतलब साफ है कि Kavitha एक ऐसा वज्रपात करने वाली है अरविंद केजरीवाल और उसके गैंग के ऊपर कि जिसकी मार को आम आदमी पार्टी सह नहीं पाएगी। खबर यह आ रही है कि K Kavitha अपने दूसरे साथियों की तरह इस केस में भी सरकारी गवाह बनने वाली है। इस वक्त जब यह वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, Rouse Avenue Court में जज नागपाल के सामने K Kavitha के वकील अलग-अलग दलीलें दे रहे हैं। दलील दी जा रही है कि यह अरेस्ट इलीगल है। ईडी ने सुप्रीम कोर्ट में कहा था अगली सुनवाई तक कोई कोअर्सिव एक्शन नहीं लिया जाएगा, कोई समन नहीं भेजा जाएगा। फिर यह भी दलील दी जा रही है, जाते ही हर नेता की जो नॉर्मल जो आर्गुमेंट, मेरी तबीयत खराब है तो ब्लड प्रेशर है तो शुगर है, दवाई खाती हूं, ये तमाम नेता जो बहानेबाजी करते हैं, वकील उस बहानेबाजी में लगे हुए हैं। साथ ही साथ यह भी कहा जा रहा है एक महिला को सूर्यास्त के बाद क्यों गिरफ्तार किया गया, तरह तरह से उनको बचाने की कोशिश की जा रही है। फैसला आया नहीं है, लेकिन साक्ष्य और सबूत वो K Kavitha के साथ नहीं है। जो अंजाम शराब घोटाले के दूसरे आरोपियों के साथ हुआ, वही अंजाम K Kavitha के साथ होगा, ऐसी उम्मीद करनी चाहिए।
कोर्ट का फैसला आने तक कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन कोर्ट के अंदर जिस तेवर से ईडी अपनी बातों को रख रही है, उनके दलीलों को बाकायदा खत्म कर रही है, उसको जरा सुनना और समझना जरूरी है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि यह खबर कि क्यों K Kavitha केजरीवाल को फंसाने वाली है, इस केस में सरकारी गवाह बनने वाली है और केजरीवाल ने कैसे इस पूरे कुचक्र को रचा, उसका पर्दाफाश करने वाली है, ये मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन कोर्ट में इस वक्त क्या चल रहा है, जैसा कि मैंने बताया कि कविता के वकील एक के बाद एक आर्गुमेंट्स दिए चले जा रहे हैं, लेकिन ईडी की तरफ से साफ-साफ जज एम के नागपाल के सामने रखा गया, there is no breach of any undertaking given to the Supreme Court. Next date of hearing had gone by long back. These are reputable newspaper reports. Newspaper reports may not be the basis of education as to whether there was a breach of undertaking, especially when there are contrary reports. Arrest memo mentions time of arrest as 5:20 p.m. Within minutes, we gave grounds of arrest. 20 minutes उन्होंने पढ़ा। By no stretch of imagination was the arrest after sunset. ये दोनों ही आर्गुमेंट, ये आर्गुमेंट जो K Kavitha की तरफ से दिया जा रहा है कि लाइव लॉ वेबसाइट के ऊपर इस तरह की खबरें आई थी कि ये ब्रीच हुआ, वो ब्रीच हुआ, ईडी ने इसे अपोज किया। और रही बात कि एक महिला को सूर्यास्त के बाद कैसे आपने गिरफ्तार किया, तो उसका भी उन्होंने कहा कि भाई अरेस्ट मेमो आप पढ़ लो, पांच बज के बीस मिनट पे है। तो उनकी दलीलों को तो खारिज किया ही, लेकिन ईडी ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, नया खुलासा कोर्ट के सामने किया। उन्होंने कहा, one of the most important vehicle for the purpose of kickback was Indo Spirit. We have reliable statements under section 50 which say that 33% of the profit would have to go to madam. When we confront them, who is madam, they confirm that madam is the present accused. आप ये समझिए, ईडी कह रही है कि जो पूरा जो पैसा की कमाई धमाई चल रही थी, लूट जो मचाया जा रहा था अरविंद केजरीवाल के साथ मिलके, वो दरअसल इंडो स्पिरिट के जरिए पैसे साउथ लॉबी को जा रहा था और जितना मुनाफा हो रहा था उसका 33% मैडम को जाना था। मैडम 33% ले रही थी। और जब हमने पूछा कि ये मैडम कौन है, तो ये अक्यूज्ड ही बता रहे हैं, जिनको हमने पकड़ रखा है पहले से। वो बता रहे कि मैडम कोई और नहीं है, K Kavitha है।
तो इनके ही अपने लोग ईडी के सामने मुंह खोल रहे हैं। आगे ईडी ने क्या कहा? Four out of five devices formatted immediately after we issued first summon. One phone has scantily material and scantily data which shows that the earlier phones were recently formatted and attempted to be disposed of. वही मनीष सिसोदिया ने जो काम किया था, नौ नौ फोन इमीडिएटली, जैसे ही सीबीआई इन्वेस्टिगेशन हाथ में लेती है, फोन तोड़ना चालू कर देते हैं ये लोग कि कोई ट्रेस ना मिले। लेकिन यहां तो दिक्कत है, यहां बहुत सारी चीजें हो रही है। capital TV शुरू से ही बताता आ रहा है कि किस तरीके से ये साउथ लॉबी रात के अंधेरे में फ्लाइट पकड़ के चार्टर्ड प्लेन से दिल्ली आया करता था। आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल के चट्टे बट्टों के साथ फाइव स्टार होटल में मीटिंग्स किया करता था। ये सारी जानकारी जज नागपाल को भी है और इसलिए के कविता एक बहुत ही कमजोर विकेट पे अपना खेल खेल रही है। फंसना तो लाजमी है इसमें। अब के कविता का रोल क्या है यह भी आप समझ लीजिए। ईडी ने जो पहले चार्जशीट डाली है उसमें के कविता कहां से उसमें मेंशन होती है उसको भी समझना जरूरी है। The chargesheet filed by the ED allege that Kavitha was part of a South group accused of paying rupees 100 crore in kickbacks to Aam Aadmi Party leaders. These payments were allegedly made to gain illicit advantages under the now defunct Delhi excise policy. The South Group includes Telangana MLC Kavitha Sarath Reddy, promoter of Aurobindo Group, Magunta Srinivasulu Reddy, MP Ongole, his son Raghav Magunta and others. Pillai, Abhishek Boinpalli and Buchi Babu represented the South Group as revealed by the ED. अब इतने सारे हमने नाम ले लिए कि जिनको ऊपर ईडी ने कार्रवाई की, जेल में भी डाला। इसमें एक के कविता का सीए भी है बुच्ची बाबू। बुच्ची बाबू ने बहुत सारे राज खोले। तमाम बाकी लोग सरकारी गवाह बन चुके हैं आधा से ज्यादा, और उन्होंने पूरी कहानी बताई कि there was a political consensus understanding between K Kavitha and Arvind Kejriwal. और इसलिए चोरी चोरी चुपके चुपके केसीआर जब भी दिल्ली आते थे अरविंद केजरीवाल के साथ मीटिंग होती थी। कहने वाले लोग तो बताते हैं कि केसीआर ने अपनी पार्टी का नाम वो तेलंगाना की जगह भारत कर दिया था, है ना। तो ये केजरीवाल इनके साथ मिलके सारा गेम प्लान बना और अब सारे लोग बता रहे हैं कि बस 33% जो है वो मैडम को जाता था।
अब कहानी आती है कि जिन लोगों के साथ मिलके K Kavitha इस घोटाले में शामिल थी, ये साउथ लॉबी, आधा से ज्यादा लोग और खास करके जो K Kavitha के क्लोज लोग हैं, वो लोग सरकारी गवाह बन चुके हैं। उनको लगा कि मोटा माल तो दिल्ली वाले ही खा गए, हम लोग खामखा फंस गए। दूसरी चीज ये हुई कि जैसे ही इसका भंडाफोड़ होता है, सीबीआई केस के इन्वेस्टिगेशन करती है, उस कानून को ही केजरीवाल ने स्क्रैप कर दिया। पैसे तो ये लगा चुके थे, घाटा हुआ सो अलग, जेल जाना पड़ रहा है सो अलग, राजनीति खराब हो रही है वो भी साथ में, तो सारे लोग, ज्यादातर लोग उसमें सरकारी गवाह बन गए कि Kavitha एक दो दिन तक रेसिस्ट करेगी, उसकी लीगल टीम ये तय करेगी कि भाई क्या-क्या एविडेंस है, वो एक दो दिन पूछताछ में जो है मालूम चल जाएगा। लेकिन डर किस बात की है? डर इस बात की है कि शराब घोटाले में जो कोई भी गया बाहर नहीं आया है। डेढ़ डेढ़ साल हो गए, साल से ऊपर हो गया, मनीष सिसोदिया भी गया, छह सात महीना संजय सिंह भी निपट गया, विजय नायर बाहर निकलने का कोई सीन नजर नहीं आ रहा। तो K Kavitha क्या इतने दिनों तक जेल में रहने को तैयार है? क्योंकि जेल में रहने के बावजूद भी इससे आप बच नहीं सकते। हां, आप अपनी सजा को कम कर सकते हैं। जो लोग सरकारी गवाह बन गए उनको जमानत मिल गई, तो जेल से बाहर रहना वो भी तेलंगाना में नहीं, तिहाड़ में रहना पड़ेगा। क्राइम दिल्ली में हुआ है, केस दिल्ली में चल रहा है, इसलिए जेल भी तिहाड़। तो ऐसे में क्या ऑप्शन होगा? कोई अकलमंद आदमी क्या करेगा कि जेल में भी रहो, उसके बाद भी फंसो, रंगे हाथ सारी चीजें पकड़ी गई है, राजनीति भी खराब होगी, तो इससे बेहतर है कि आप सरकारी गवाह बन जाए, सारी बातें बता दे खोल के कि देखिए ऐसा ऐसे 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 हुआ, हमसे गलती हो गई, सजा कम भी हो जाएगी, माफी भी मिल सकती है और आप अपनी राजनीति को भी ज्यादा हैम्पर नहीं कर सकते।
तो कई सारी चीजें एक साथ हो रही है। तो अकलमंद K Kavitha है, उनके बाकी साथी सरकारी गवाह बन गए हैं। तो वो अगर सरकारी गवाह बन रहे हैं तो इसका मतलब तो बिल्कुल साफ है कि जो साउथ लॉबी की टीम है वो एक एक करके सारे लोग सरकारी गवाह बनते चले जा रहे हैं। इसका मतलब तो यही है कि वो सरकारी गवाह बन भी रहे हैं तो वो K Kavitha और उसके लीगल एडवाइजर्स के कहने पे बन रहे हैं। तो एक बड़ी खबर, एक बड़ा डेवलपमेंट इस गिरफ्तारी के बाद हुआ है। इसलिए अरविंद केजरीवाल चुप है कि आप अभी Kavitha के साथ खड़े हो जाओ और कल Kavitha ईडी के सामने कह दे कि हमने कुछ नहीं किया, सब तो केजरीवाल ने किया, तब कहां जाएंगे ये। बहुत ही इंटरेस्टिंग टर्न मिल गया है इस पूरे केस में। आप देखते रहिए capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।